Hello everyone, welcome to my channel. I am Paniksha Bhardwaj. तो आज के लेक्चर में हम class 9th की एसएसटी का हिस्ट्री का चैप्टर नंबर 1 जिसका नाम है The French Revolution, इसका हम लास्ट पार्ट करेंगे, जिसमें इसका जितना भी रिमेनिंग पोर्शन है वो आज हम कंप्लीट करेंगे। इससे पहले मैंने इसकी 3 वीडियोस जो है वो अपने चैनल पे अपलोड की हैं। आप मेरे चैनल पे जाएँ, वहाँ पे class 9th की प्लेलिस्ट पे जाके देखें, आपको 3 वीडियोज़ जो हैं इस चैप्टर की मिल जाएँगी। तो, अ, जिन स्टूडेंट्स ने वो नहीं देखी है तो पहले तो मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी कि आप पहले जाके वो देख लो, सो दैट्स कि आप ये जो आपका लास्ट पार्ट है आप इसको अच्छे से समझ पाएँगे। ठीक है, तो आज हम स्टार्ट करते हैं। ये इस चैप्टर का फोर्थ पार्ट है, ठीक है, यानी कि फोर्थ सेक्शन है, जिसमें हम देखेंगे did women have a revolution, that means कि क्या वुमेन्स ने भी क्रांति की थी, क्रांति लाई थी उन्होंने। तो सबसे पहले आपको ये दिख रही होगी पिक्चर, यहाँ पे थोड़ा सा ब्लर है पिक्चर में, तो आप इसको अपनी बुक पे देख लीजिएगा। एक इस पिक्चर में ना कुछ वुमेन्स जो हैं उन्होंने तलवारें पकड़ी हैं, कुछ ने बाले पकड़े हुए हैं, कुछ वुमेन्स जो हैं वो घोड़े पे बैठी हुई हैं। ठीक है, तो ये क्या है, ये पिक्चर जो है ना ये, अ, किसकी रिप्रेजेंटेशन कर रही है, एक इवेंट हुआ था, एक इवेंट हुआ था 5 अक्टूबर 1789 में, जिसमें वुमेन जो थी ना वो वर्सलाइज, वर्सलाइज मैंने आपको बताया था पेरिस के अंदर एक जगह है जहाँ पे बहुत बड़ा पैलेस था, तो ये वहाँ पे ये गई सारी वुमेन्स और वहाँ से अपने साथ पै-, किंग को लेके आई पेरिस के अंदर। ठीक है, ये एक पिक्चर जो है ये रिप्रेजेंट कर रही है। Then हम इसको स्टार्ट करेंगे कि शुरुआत से ही जाए, यानी कि जब आपने चैप्टर स्टार्टिंग से ही पढ़ा तो आपने देखा कि वुमेन जो थी वो भी पार्टिसिपेंट्स थी कुछ इवेंट्स के अंदर, उन्होंने भी बहुत सारे चेंजेस लाए फ्रेंच सोसाइटी के अंदर। फिर उसके बाद क्या है, they hope that their involvement would pressurise the revolutionary government, यानी कि ये वो ये आशाएँ कर रही थी, वुमेन्स ये आशाएँ कर रही थी कि उनका जो वो मतलब रेवोल्यूशन, अ, जो मतलब वो कर रही हैं उन रेवोल्यूशन से गवर्नमेंट जो है वो क्या हो जाएगी, प्रेशराइज हो जाएगी। किस चीज़ के लिए, कि वुमेन्स की जो, अ, लाइफ्स हैं, उनकी जो ज़िंदगी है उसको इम्प्रूव करने में। ठीक है, देन उसके बाद क्या है आगे कि बहुत सारी, अ, जो वुमेन्स थी थर्ड स्टेट की, आपने अगर चैप्टर की पहली वीडियोस अगर देखी होंगी तो आपको पता चल जाएगा कि थर्ड स्टेट, फर्स्ट स्टेट और सेकंड स्टेट क्या है। ठीक है, वो आप उस चैप्टर, अ, उन वीडियोस में देख लीजिएगा। जो थर्ड स्टेट की वुमेन्स थी ना वो क्या करती थी, अपनी ज़िंदगी को, अ, जीने के लिए काम करना पड़ता था उनको। वो सीमस्ट्रेस और लॉन्ड्रिस्ट, यानी कि वो क-, कोई सिलाई बुनाई का काम करती थी, कोई किसी के कपड़े धो लेती थी। ठीक है, साथ में वो फ्लावर्स बेचती थी, सब्जियाँ या फ्रू-, फ्रूट्स वगैरह बेच देती थी मार्केट्स में, और कुछ जो थी वो domestic servants in the house of the prosperous people, यानी कि जो अमीर लोग थे ना उनके घरों में मतलब, अ, नौकरानियों की तरह काम कर रही थी।
वो बहुत सारी वुमेन जो थी उनको एजुकेशन नहीं मिली हुई थी और ना ही किसी तरह की उनको ट्रेनिंग दी गई हुई थी। सिर्फ जो लड़कियाँ थी नोबल्स की या फिर वेल्थियर मेंबर्स थर्ड स्टेट के जो बड़े बड़े लोग थे, मैंने भी आपको, मैंने ये भी बताया था आपको कि थर्ड स्टेट जो है वो भी तीन कैटेगरीज में डिवाइड हुई थी, ठीक है। उसमें जो सबसे पहली कैटेगरी थी वो थी वेल्थियर और प्रॉस्पेरियस पर्सनस की। उसके बाद फिर स्मॉल पीजेंट्स बोल सकते हो या लैंड लेबर्स बोल सकते हो, और उसके बाद आ जाते थे बिल्कुल गरीब लोग। तो यहाँ पे जो थर्ड स्टेट के जो नोबल्स थे या फिर वेल्थियर मेंबर्स थे ना, उनकी जो लड़कियाँ थी वो उनको मतलब परमिशन थी कि वो कॉन्वेंट में जाके पढ़ सकती हैं, ठीक है। और फिर पढ़ने के बाद जब वो कॉन्वेंट से पढ़ के आती थी उनकी शादी जो थी वो अच्छी फैमिलीज़ में करवा दी जाती थी। वर्किंग वुमेन जो थी वो क्या करती थी, घर को भी देखती थी, यानी कि घर के लिए खाना भी बनाती थी, पानी भी लेके आती थी, कई कई घंटों वो लाइनों में खड़ी रहती थी ब्रेड के लिए और अपने बच्चों को भी देखती थी। लेकिन फिर भी उनकी तनख्वाह जो थी ना वो क्या थी, आदमियों से बिल्कुल कम थी, यानी कि जितना आदमी लेते थे उन उनकी तनख्वाह से औरतों को कम जो थी वो तनख्वाह दी जाती थी। फिर क्या हुआ, इसी चीज़ को डिस्कस करने के लिए वुमेंस ने क्या किया, अपना इंटरेस्ट दिखाया, अपनी आवाज़ उठाई और जब उन्होंने अपनी आवाज़ उठाई और ये डिस्कशन करने के लिए उन्होंने क्या किया, एक पॉलिटिकल क्लब और न्यूज़पेपर जो थे उन्होंने अपने शुरू कर दिए। सिक्सटी वुमेन क्लब्स जो थे ना वो डिफरेंट डिफरेंट फ्रेंच सोसाइटीज़ के अंदर देखने को मिले, जिसमें से सबसे इम्पॉर्टेंट जो पॉलिटिकल क्लब था वो कौन सा था, society of revolutionary and republic women, ठीक है, ये सबसे इम्पॉर्टेंट था। देन उसके बाद जो था, एक जो था उसमें से वन ऑफ their demand, यानी कि एक जो उनकी डिमांड डिमांड थी वुमेंस की, वो मेन डिमांड क्या थी कि वुमेंस को भी क्या मिलना चाहिए, सेम पॉलिटिकल राइट्स मिलने चाहिए जैसे कि आदमियों को दिए गए हैं। देन उसके बाद वुमेन जो थी वो बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटेड थी 1791 के कॉन्स्टिट्यूशन से, क्योंकि इस वजह से क्या हुआ था, पैसिव सिटीजन्स को क्या था, राइट्स नहीं मिल रहे थे। मैंने आपको एक्टिव सिटीजन्स और पैसिव सिटीजन्स के बारे में भी पढ़ाया था। तो इस कॉन्स्टिट्यूशन से वुमेन्स बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटेड हो चुकी थी, क्योंकि उनको पैसिव सिटीजन्स के अंदर वो फॉल कर रही थी जिनको वोट्स देने का बिल्कुल भी अधिकार नहीं था। वुमेन जो थी अब वो डिमांड करने लगी कि भाई उनको भी क्या होना चाहिए, उनके पास भी अधिकार होना चाहिए वोट करने का, उनको भी इलेक्ट करना चाहिए असेंबली के अंदर, उन वो भी इलेक्टेड होनी चाहिए और उनको भी कोई ना कोई ऑफिस जो है, पॉलिटिकल ऑफिस जो है उनके पास भी होना चाहिए, यानी कि वो भी पॉलिटिकल ऑफिस में एज अ वर्कर जो है वो काम करनी चाहिए। फिर इन्हीं सब चीज़ों से ये प्रेरित होके उनके अंदर, यानी कि यही सब चीज़ों के लिए, इन्हीं सभी चीज़ों के अधिकार के लिए उन्होंने अपने आप को क्या किया, रिप्रेजेंट किया, सो that कि एक नई गवर्नमेंट जो है वो क्या आ सके, सामने आ सके। फिर अर्ली ईयर्स में क्या हुआ, जो रेवोल्यूशनरी गवर्नमेंट थी ना, ठीक है, यानी कि स्टार्टिंग में आपने देखा था जो रेवोल्यूशनरी गवर्नमेंट थी उन्होंने बहुत सारे लॉज जो थे वो भी लाए सो that कि वुमेंस की जो लाइफ है उनको इम्प्रूव किया जा सके। फिर क्या हुआ, Together with the creation of state schools, यानी कि वो जो इंट्रोड्यूस लॉज जो इंट्रोड्यूस किए गए थे उसमें जो था स्कूल्स, स्टेट स्कूल्स बनाए गए जिसमें वुमेंस के लिए या बोल सकते हो आप गर्ल्स के लिए एजुकेशन जो थी या स्कूलिंग जो थी वो कंपलसरी कर दी गई। उनके फादर जो थे वो अब उनको फोर्स नहीं करते थे शादियों के लिए, यानी कि अगर किसी की मर्ज़ी नहीं होती थी वहाँ शादी करने की तो उनके पिता जो थे वो उनको फोर्स नहीं कर सकते थे कि आपको ज़बरदस्ती यहाँ शादी करनी ही करनी होगी। मैरिज जो थी contract, marriage was made into a contract entered into freely and registered under civil law, यानी कि सिविल लॉ। मैरिज जो थी अब कॉन्ट्रैक्ट के बेसिस पे भी होने लगी थी कि वो अपनी मर्ज़ी से जो है वो ज़िंदगी जी सकते हैं और ये सिविल लॉ के अंदर जो था ये सारी रजिस्ट्रेशन होती थी। डाइवोर्स जो था उसको भी लीगल कर दिया गया था। अब मैन और वुमेन जो थी वो दोनों जो थे वो डाइवोर्स के लिए अप्लाई कर सकते थे। वुमेन जो थी अब उनको ट्रेन किया जाने लगा जॉब्स के लिए और साथ ही साथ में वो अपना छोटा या कुछ आर्टिस्ट वगैरह जो था वो भी करने लगी, यानी कि अपने छोटे छोटे बिजनेस जो थे वो भी चलाने लगी और आर्टिस्ट आर्टिस्ट वगैरह यानी कि पेंटिंग्स वगैरह बोल सकते हो आप, डिफरेंट डिफरेंट काम जो थे उन्होंने शुरू कर दिए। और ये कब हुआ? जब डिफरेंट रेवोल्यूशनरी मूवमेंट जो थी वुमेंस के द्वारा चलाई गई। अब वुमेन जो थी स्ट्रगल कर रही थी इक्वल पॉलिटिकल राइट्स के लिए, ये तो अब चलता रहा, ठीक है। जैसे कि आपने रीन ऑफ टेरर जो मैंने आपको पढ़ाया था उसमें भी मैंने बताया था कि गवर्नमेंट आई थी उसने भी बहुत सारे जो थे लॉज इंट्रोड्यूस किए थे। तो रीन ऑफ टेरर के दौरान ही नई गवर्नमेंट जो थी उसने जो लॉज ऑर्डर किए थे या इश्यूज़ किए थे उसमें उन्होंने बोला कि वुमेंस के जो क्लब्स हैं उनको क्या कर देना चाहिए, बंद कर देना चाहिए और पॉलिटिकल एक्टिविटी जो भी वुमेंस के द्वारा चलाई जा रही है उनके ऊपर पूरी तरह से क्या कर देना चाहिए, बैन लगा देना चाहिए। बहुत सारी प्रोमिनेंट वुमेन जो थी, प्रोमिनेंट यानी कि जो रेवोल्यूशनरी मूवमेंट्स को आ, क्या अ, अन, अंजाम दे रही थी, जो चला रही थी, उनको अरेस्ट कर लिया गया और बहुत सारियों को एग्जीक्यूट यानी कि मार भी दिया गया, ठीक है। वुमेन मूवमेंट जो चलाई गई वो इसलिए चलाई गई ताकि उनको वोटिंग का राइट मिल सके और इक्वल वेजेस जो है वो मिल सके, ठीक है। और ये पूरे वर्ल्ड में दो साल तक, 200 साल तक जो था वो ये सारा जो था मूवमेंट जो थी वुमेन्स के द्वारा चलाई गई, सो that कि उनको भी राइट्स के अधिकार मिल सके, वोट देने के राइट्स मिल सके और साथ ही साथ में इक्वल वेजेस के भी राइट मिल सके। जो फाइट वो कर रही थी वोट के लिए वो एक इंटरनेशनल सफरेज बन चुका था, यानी कि एक इंटरनेशनल मुकीम बन चुकी थी जिसमें वुमेन जो थी वो चाहती थी कि उन्हें उन्हें जो है वो अधिकार मिलना चाहिए कि वो भी क्या कर सके, वोट दे सके। तो ये मूवमेंट जो थी ये लेट नाइनटीन और अर्ली ट्वेंटी सेंचुरी के दौरान चलाई गई, यानी कि नाइनटीन सेंचुरी के एंडिंग में और ट्वेंटी सेंचुरी के स्टार्टिंग तक ये मूवमेंट जो थी ये चली। उसके बाद क्या हुआ, जो एग्जाम्पल है ये political activities of French women, यानी कि यही जो मैंने आपको ये अभी टॉपिक पढ़ा रही हूँ ना, did women have a revolution, इसी टॉपिक के दौरान जो फ्रेंच वुमेन्स थी जब उन्होंने डिफरेंट डिफरेंट रेवोल्यूशनरी मूवमेंट चलाई तो इसी रेवोल्यूशनरी मूवमेंट से जो थी गवर्नमेंट भी बहुत ज़्यादा इंस्पायर हुई और फाइनली 46 में क्या हुआ, वुमेन जो थी फ्रांस के अंदर उनको ये मतलब वो जीत चुकी थी, अब उनको जो था राइट टू वोट का अधिकार मिल गया कि अब वो भी जो थी वो वोट दे सकती थी। और ये कब हुआ, 1946 में, ठीक है। इससे पहले जो वुमेन्स थी ना उनको किसी भी तरह का अधिकार नहीं था कि वो राइट दे सके, लेकिन जब वुमेन्स ने भी रेवोल्यूशन करना शुरू कर दिया, जब वो भी सड़कों पे उतर आई अपने राइट्स को लेके, तब एंड पे 1946 में क्या हुआ, गवर्नमेंट ने थक हार कर बोल सकते हैं या उनकी रेवोल्यूशनरी मूवमेंट से क्या होके परेशान होकर गवर्नमेंट ने ये अधिकार जो था वो वुमेन्स को दे दिया। फिर देखो ये आपको दिया हुआ है the life of a revolutionary women Olympia de Gouges, ठीक है, 1748 से 1793। ये एक वुमेन का नाम है, ये ओलंपिया दी गॉग्स जो है ये एक वुमेन थी जो कि फ्रांस के अंदर रेवोल्यूशनरी मूवमेंट को चलाने में इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा। ये जो थी ना ये मतलब इन्होंने क्या किया, प्रोटेस्ट किया कि अगर आदमियों को declaration of rights of man और सिटीजन्स का अधिकार मिला है तो वुमेंस को भी वो अधिकार मिलना चाहिए, ठीक है। इसमें यही सब बताया हुआ है, ये आप एक बार खुद भी देख लीजिएगा। नेक्स्ट जो हमारे पास आ जाता है वो ये है कि कुछ बेसिक राइट जो थे ओलंपिया दी गॉग्स की डिक्लेरेशन में दिए गए थे या उन्होंने लाए थे, जिसमें वुमेंस को भी क्या था मैन के अकॉर्डिंगली या इक्वली जो है उसको राइट्स मिलने चाहिए। डिफरेंट डिफरेंट राइट जो थे वो इसमें सारे लिखे हुए हैं, आप इनको एक बार पढ़ लीजिएगा, ठीक है। ये देखो आप पिक्चर देख सकते हो जहाँ पे वुमेन जो थी वो काफ़ी समय के लिए लंबी लंबी लाइनों में खड़ी रहती थी सो that कि उनको एक ब्रेड का टुकड़ा मिल जाए, ठीक है। क्यों अप बेकरी, बेकरी के बाहर उन्होंने वुमेंस ने लाइन बनाई हुई है। तो ये सारे अधिकार जो हैं वो इसमें लिखे हुए हैं, ये आप एक बार देख लीजिएगा। नेक्स्ट हमारे पास टॉपिक आ जाता है abolition of a slavery. Slavery क्या होता है, गुलामी, ठीक है। तो गुलामी एक का खात्मा बोल सकते हो या आप बोल सकते हो गुलामी को कैसे ख़त्म किया गया वो इसमें आपने बताना है। तो one of the most revolutionary social reforms of the Jacobean regime, Jacobean के बारे में भी मैंने बताया था, तो मैं तभी ये आपको बार बार सजेस्ट कर रही हूँ कि जिन बच्चों ने पहले की वीडियोस नहीं देखी हैं वो पहले की वीडियोस देख लें, क्योंकि तभी आपको ये टर्म्स जो हैं या ये वर्ड्स जो हैं आपको समझ में आएंगे, क्योंकि इनके बारे में हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। तो एक रेवोल्यूशनरी सोशल रिफॉर्म जो कि जैकोबियंस के द्वारा चलाई गई थी वो ये थी कि फ्रेंच कॉलोनी से स्लेवरी को पूरी तरह से क्या करना, ख़त्म करना। जो कॉलोनीज थी ना फ्रेंच कॉलोनीज़ क्या, यानी कि फ्रेंच के अंदर भी डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ आ जाती थी, जैसे फ्रेंच के अंदर फ्रांस आ गया, फ्रांस ने डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ में अपनी कॉलोनी सेटअप की हुई थी, वहाँ पे क्या था, स्लेवरी को ख़त्म करना था। तो जो कॉलोनीज़ आ रही थी वो कौन सी थी, कैरिबियन, मार्टिनिक, गुडालुपे, ठीक है, सैन डोमिंगो, थोड़े डिफ़िकल्ट टर्म्स हैं, डिफ़िकल्ट नाम्स हैं, तो आप इनको क्या कर लीजिएगा, एक बार खुद भी रीड कर लीजिएगा। तो ये जो कॉलोनीज़ थी यहाँ पे इंपॉर्टेंट सप्लायर्स थे कमोडिटी सच, यानी कि ये इंपॉर्टेंट सप्लायर्स थी कौन सी चीज़ों के, यहाँ यहाँ पे तंबाकू जो था ये सप्लाई करते थे, इंडिगो एक तरह का आप कलर बोल सकते हो, ठीक है, डाई जिसको बोलते हो आप, ये कलर होता है, ठीक है, शुगर होगी, कॉफ़ी, इन चीज़ों की सप्लाई करता था। तो क्या हुआ, यूरोपियन जो थे वो क्या करते थे, उनको लेके जाते थे और डिफरेंट डिफरेंट जगहों पे मतलब बेच देते थे और वहाँ पे जाके वो क्या करते थे, प्लांटेशन करते थे। सो बहुत सारे जो लोग थे ना, अब यहाँ पे ये ये है, so this was met by a triangular slave. अब यहाँ क्या हुआ था, यूरोप, अफ्रीका और अमेरिका, ये एक ट्रायंगुलर बन चुका था। एक जगह यूरोप, एक जगह पे अफ्रीका और एक जगह पे क्या आ जाता है अमेरिका, ठीक है। ये एक ट्रायंगुलर बन चुका था जहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट लोग जो थे वो क्या करते थे, आ, मतलब एक जगह से लाया दूसरी जगह पे भेज दिया, दूसरी जगह से लाया तीसरी जगह पे भेज दिया उसको। अपने अपने ट्रेड को फ्लोरिश करने के लिए इन्होंने क्या किया, स्लेव ट्रेड को शुरू कर दिया सेवनटीन सेंचुरी में, जहाँ पे फ्रेंच मर्चेंट जो थे ना, फ्रांस के जो सौदागर थे वो क्या करते थे, बॉर्ड्यूक्स और नैंटेज जो थे, ये अफ्रीकन कॉस्ट में एक पोर्ट्स हैं, ये पोर्ट्स यानी कि आप बोल सकते हो समुद्र के पास जो कि तट होते हैं, ठीक है। तो ये एक जगह अफ्रीकन कॉस्ट के पास है बॉर्ड्यूक्स और नैंटेज। यहाँ से क्या करते थे फ्रेंच मर्चेंट जो थे, वो मर्चेंट्स जो थे वो क्या करते थे, स्लेव्स को, गुलामों को लेके आते थे और उनको लोकल चीफ्टियंस में उनको भेज देते थे, यानी कि लोकल सरदारों को भेज देते थे। Branded and shackled the slaves were packed tightly into ships for the three month long voyage across the Atlantic to the Caribbean. That means कि जो फ्रेंच मर्चेंट्स थे ना वो स्लेव्स को वहाँ से लाते थे, उनको क्या करते थे, ब्रांड मतलब उनको ना पैक करके लाते थे शिप्स में। तीन लंबे का महीना मतलब तीन मंथ्स का लंबा समय होता था, उनको पैक करके लाते थे और उनको अटलांटिक से लेके आते थे और कैरेबियन में जाके भेज देते थे। और उनको कहाँ, प्लांटेशन ऑनर्स को बेचा जाता था। प्लांटेशन ऑनर यानी कि जिनकी बहुत बड़ी बड़ी ज़मीनें होती थी ना, जो कि प्लांट्स वगैरह करते थे, जैसे यही मैंने आपको अभी बताया ना, ये आप देखो क्या, ये आप बोल सकते हो इंडिगो, शुगर, तंबाकू, कॉफ़ी, ये इनकी जो प्लांटेशन करते थे ना उनको इन स्लेव्स को बेच दिया जाता था, सो that कि वो उनसे वहाँ पे अपनी फील्ड्स पे काम करवाएँ, उनसे खेतों में काम करवाएँ और उनसे ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट जो है वो ले सकें। फिर उसके बाद जो एक्सप्लॉयटेशन हो रही थी स्ले, स्लेव लेबर्स की, वो क्या कर रही थी यूरोप यूरोपियन मार्केट्स में उनकी एक्सप्लॉयटेशन क्यों की जा रही थी? उनकी एक्सप्लॉयटेशन इसलिए की जा रही थी क्योंकि यूरोप की जो मार्केट्स थी ना वहाँ पे शुगर, कॉफ़ी और इंडिगो की डिमांड्स बहुत ज़्यादा बढ़ रही थी। उन डिमांड्स को पूरा करने के लिए फ्रांस के जो मर्चेंट्स थे ना वो क्या करते थे, स्लेव्स को पकड़ के लाते थे और उनको प्लांटेशन ऑनर्स को बेच देते थे। जैसे कि पोर्ट सिटीज़ होगी बॉर्डिक्स और नैनतेज, यहाँ से क्या था वो पकड़ के लाते थे और फिर अपने अपनी इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी को यानी कि अपने अपने ट्रेड को वो क्या करते थे, स्लेव ट्रेड से फ्लोरिश करते थे, यानी कि गुलाम पकड़ के लाते थे और उनको क्या करते थे, बेच देते थे और फिर अपनी अपनी कॉलोनीज़ के अंदर क्या करते थे, इकोनॉमी प्रॉस्पेरिटी को बढ़ाते थे। फिर क्या हुआ, एटीन सेंचुरी के आते आते जो स्लेवरी थी ना फ्रांस के अंदर, उसका क्रिटिसिज्म होना शुरू हो चुका था। नेशनल असेंबली जो थी उन्होंने बहुत लंबी लंबी डिबेट्स की कि जैसे आदमियों को अधिकार दिया जा रहा है, उनके अधिकार को एक्सटेंड किया गया, वैसे ही डिफरेंट डिफरेंट कॉलोनीज़ के अंदर जो ये गुलाम लाए जा रहे हैं इनके ऊपर भी रोक लगानी चाहिए, क्योंकि उनके पास भी अधिकार है, वो भी अपनी ज़िंदगी जो है वो जी सकते हैं। लेकिन किसी भी तरह का लॉ जो है वो पास नहीं किया गया। बिजनेसमैन जो थे वो किसी चीज़ से नहीं डर रहे थे और उनकी इनकम जो थी ना वो टोटली डिपेंड थी स्लेव ट्रेड के ऊपर, ठीक है, किसकी, बिजनेसमैन की। अब लॉज जो थे, नेशनल असेंबली जो थी ना, नेशनल असेंबली के बारे में भी मैंने बताया है कि नेशनल असेंबली जो थी वो थर्ड स्टेट के मेंबर से बनकर मिलकर बनी थी। तो ना ये जो डिफरेंट डिफरेंट बिजनेसमैन थे ये किसी भी तरह से जो थे ये इनको डर नहीं था, इनके अंदर किसी भी तरह का खतरा नहीं था, क्योंकि कोई भी तरह का लॉ जो था ना उनकी अगेंस्ट पास नहीं किया गया था और उनकी इनकम जो थी वो टोटली डिपेंड थी स्लेव ट्रेड के ऊपर। सो फाइनली क्या हुआ, जो कन्वेंशन थी, कन्वेंशन के बारे में भी मैंने बताया है, आप जब तक पहली वीडियोज़ नहीं देखेंगे आपको पता नहीं चलेगा। तो इन्होंने क्या किया, नेशनल असेंबली को ही तोड़कर बाद में कन्वेंशन बनाई गई थी, ठीक है। तो क्या हुआ, कन्वेंशन जो थी ना, इन्होंने क्या किया, 1794 में कुछ लॉज जो थे लाए, जिसमें उन्होंने बताया कि जितने भी स्लेव्स हैं, जितने भी गुलाम हैं फ्रांस के अंदर, उनको क्या कर दिया जाए, फ्री कर दिया जाए। और ये जो थी ये एक शॉर्ट टर्म मेजर था, यानी कि जो ये कन्वेंशन के थ्रू लॉ लाया गया था ना, ये जो लॉ था ये मैक्सिमम दस सालों तक ही चला, उसके बाद ये ख़त्म हो गया। इसका जो आ, मतलब बोल था, बोल सकते हो, ये जो लॉ था ये सिर्फ दस सालों तक ही इम्प्लीमेंट हुआ, उसके बाद ये लॉ जो था फिर से ख़त्म हो गया। फिर जब नेपोलियन आया, नेपोलियन बोनापार्ट के बारे में मैंने लास्ट वीडियो में बताया था, थोड़ी सी उसकी इंट्रोडक्शन दी थी। तो जब नेपोलियन वापस से फ्रांस के अंदर आया तो उसने स्लेवरी को वापस से री इंट्रोड्यूस कर दिया। अब प्लांटेशन ऑनर जो थे ना उनको अपनी फ्रीडम का पता चल चुका था और वो उनको ये भी पता चला चल पल पता चल चुका था कि जो अफ्रीकन अफ्रीका से वो नेग्रोज, नेग्रोज क्या है, देखो यहाँ पे ये लिखा भी हुआ है, ये एक टर्म है जो कि यूज़ की जाती है अफ्रीका के इंडिजिनियस पीपल्स के लिए, यानी कि जो अफ्रीका के अंदर रहने वाले जो लोग हैं ना उनके लिए ये टर्म यूज़ की जाती है। और ये जो थे ये टर्म अब बिल्कुल यूज़ नहीं होती है, और ये एक तरह के क्या थे, मतलब ब्लैक पीपल्स थे, ठीक है। तो क्या है, अब जो प्लांटेशन ऑनर्स थे उनको अपनी फ्रीडम के बारे में भी पता चल चुका था और उनको ये भी पता चल पता चल चुका था कि जो अफ्रीका से वो नेग्रोज लेके आ रहे हैं, जो वो स्लेव्स लेके आते हैं, उनके भी अपने क्या है, उनकी भी उनकी भी कुछ मतलब फ्रीडम है, उनके पास भी कुछ अधिकार हैं। सो वो उनका यूज़ उसी तरह से करें जिस तरीके से वो उनको पे भी कर सके। और फाइनली क्या हुआ, स्लेवरी जो थी वो अबॉलिश कर दी गई, यानी कि ख़त्म होगी फ्रेंच कॉलोनीज़ के अंदर में अंदर से 1848 में, ठीक है। टोटली जो इसका मतलब अभी भी जो इसका मतलब स्लेवरी थी ना वो मतलब पूरी तरह से नहीं ख़त्म हुई थी, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया कि नेपोलियन ने स्लेवरी को फिर से री इंट्रोड्यूस कर दिया था, लेकिन उसके ऊपर भी कुछ उसने इम्प्लीमेंटेशंस लगाई हुई थी। फाइनली जो थी स्लेवरी 1848 में डिफरेंट डिफरेंट फ्रांस की कॉलोनीज़ के अंदर से ख़त्म कर दी गई। अब हमारे पास नेक्स्ट टॉपिक आता है the revolution and everyday life. That means कि जो क्रांति चल रही थी, जो विद्रोह चल रहे थे और साथ ही साथ में जो रोज़ रोज़गार की जो ज़िंदगी थी, रोज़ मतलब रोज़ाना की जो ज़िंदगी थी वो कैसी थी। अब इसके स्टार्टिंग में कुछ क्वेश्चंस हैं।
कि can politics change the clothes people, क्या जो पॉलिटिक्स है वो जो लोगों के कपड़े हैं उनको, उन लोगों का जो मतलब पहनाव है उसको बदल सकता है, क्या उन चीज़ों को बदल सकती है जो लोग बोलते हैं, और क्या वो बुक्स को, जो बुक्स लोग पढ़ते हैं, क्या पॉलिटिक्स उनको भी चेंज कर सकती है। तो क्या हुआ 1789 में फ्रांस के अंदर बहुत सारे चेंजेस देखे गए इन the lives of आदमियों की ज़िंदगी में, औरतों की ज़िंदगी में और साथ ही साथ में बच्चों की ज़िंदगी में 1789 के आते आते, ठीक है। जो रेवोल्यूशनरी गवर्नमेंट्स थी उन्होंने बहुत सारे लॉज जो थे वो पास कर दिए, किस चीज़ को लेके, लिबर्टी और इक्वालिटी को लेके, कि सो that के लोग जो थे अपनी रोज़ाना की ज़िंदगी में लिबर्टी और इक्वालिटी के जो आइडियाज़ हैं उनको क्या कर सके, इम्प्लीमेंट कर सके। तो इस चीज़ के लिए बहुत सारे लॉज जो थे वो गवर्नमेंट के द्वारा, रेवोल्यूशनरी गवर्नमेंट्स के द्वारा क्या किए गए, इम्प्लीमेंट किए गए। एक इंपॉर्टेंट लॉ जो था वो इसमें आया, सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट लॉ जो देखा गया वो कब था कि जो बेसाइल जो प्रिजन था 1789 में उसकी स्टॉर्मिंग के बाद, यानी कि मैंने आपको जब सबसे पहला इंट्रोडक्शन पार्ट पढ़ाया था उसमें मैंने आपको बेसाइल के प्रिजन के बारे में भी सारा पढ़ाया है, तो वो आप एक बार देख लेना। तो जब वो उसका उस प्रिजन को डिमोलिश कर दिया गया, उस बेसाइल के प्रिजन को पूरी तरह से स्टॉर्म तोड़ फोड़ कर दी गई, उसको गिरा दिया गया, उसकी वजह से एक इंपॉर्टेंट लॉ जो था वो सामने आया, और वो इंपॉर्टेंट लॉ क्या था, एबोलिशन ऑफ सेंसरशिप। सेंसरशिप क्या होती है कि इस सेंसरशिप में ना जो किंग होता है वो अप्रूवल देता है किसी भी तरह का न्यूज़पेपर आर्टिकल को छापने के लिए, ठीक है, उसको पब्लिश होने के लिए एक किंग की जो थी वो क्या चाहिए होती थी, परमिशन चाहिए होती थी। तो ओल्ड रिजीम में यानी कि पुराने समय में क्या था, जितना भी मटीरियल कल्चरल एक्टिविटीज़ थी जैसे कि बुक्स होगी, न्यूज़पेपर्स हो गए, प्लेज हो गए, इनको पब्लिश होने के लिए या इनको परफॉर्म करने के लिए किंग्स के सेंसर्स की क्या होती थी, अप्रूवल चाहिए होती, यानी, यानी कि किंग्स की अप्रूवल चाहिए होती थी। लेकिन अब जब से ये declaration of rights of man and citizen जब ये वाप-, मतलब आया, ये इम्प्लीमेंट किया गया, तो इससे क्या हुआ, फ्रीडम ऑफ स्पीच जो थी और साथ ही साथ में expression to be a natural right, that means के बोलने का अधिकार और साथ ही साथ में कुछ भी करने का अधिकार जो था वो लोगों को मिल चुका था। यानी कि अब किसी भी तरह का जो था सेंसरशिप जो थी वो अब लागू नहीं होती थी, क्योंकि जब ये बेसाइल का जो प्रिजन था उसको अटैक किया गया थर्ड स्टेट के लोगों के द्वारा, तो तब ये अबोलिशन ऑफ सेंसरशिप जो थी पूरी तरह से क्या कर दी गई, ख़त्म कर दी गई। फिर क्या हुआ, अब न्यूज़पेपर जो थे, पैम्पलेट्स जो थे, बुक्स होगी, प्रिंटेड पिक्चर्स होगी, अब ये पूरे फ्रांस में किसी भी टाउन्स में जो था इनको बेचा जा सकता था, ख़रीदा जा सकता था, सोल्ड किया जाता था, ठीक है। और डिफरेंट डिफरेंट यानी कि गाँव ग्रास के एरियाज़ में भी इनको क्या किया जाता था, दिया जाता था, लोगों मतलब लोग जो थे वो इनको फ्रीली पढ़ सकते थे। They all described and discussed the event and changes take in France, यानी कि उन पैम्पलेट्स वगैरह में, बुक्स वगैरह में जितने भी इवेंट्स और चेंजेस लाए गए थे फ्रांस के अंदर, वो सब जो था उनके बारे में डिस्क्राइब किया हुआ था, उनके बारे में डिस्कस किया हुआ था। फ्रीडम जो थी प्रेस को, यानी कि प्रेस को भी अब फ्रीडम मिल चुकी थी, वो भी अब डिफरेंट डिफरेंट जो थे अपने व्यूज़ जो थे इवेंट्स को लेके वो एक्सप्रेस कर रहे थे विद the help of किसका, मीडिया, या आप बोल सकते हो न्यूज़पेपर हो, हो गया, पैम्पलेट्स हो गए, बुक्स हो गए, ठीक है। फिर साथ ही साथ में जो डिफरेंट मतलब प्रिंट की जो वजह से ना, प्रिंट के मीडियम से अपने जितनी भी पोजीशन थी अब लोगों ने क्या करना शुरू कर दी थी। सभी लोग ये नहीं थे कि मीडिया में आ चुके थे, मतलब जो लोग मीडिया के अंदर थे जो कि अपने व्यू पॉइंट्स नहीं बता पा रहे थे या जो लोगों तक अपनी खबर नहीं पहुंचा पा रहे थे, तो उनको अब ये अधिकार मिल चुका था कि अब वो किसी भी तरह का आर्टिकल जो है वो छाप सकते हैं, किसी भी तरह का मतलब इलीगल नहीं, ठीक है, जो जो चीज़ें हुई हैं सिर्फ उसी को जो है वो अपने मोड़ तरोड़ के जैसे आप बोल सकते हो इस तरह से वो क्या कर सकते हैं, बता सकते हैं। तो ये एक तरीका बन चुका था जिसमें क्या है डिफरेंट डिफरेंट आइडियाज़ जो थे उनको आइडेंटिफाई किया जा रहा था लोगों के थ्रू। वो आइडिया कौन से थे, लिबर्टी और जस्टिस का, ठीक है। पॉलिटिकल फिलोसफर्स जो थे वो भी बड़े बड़े टेक्स्ट लिखना शुरू कर दिया और वो टेक्स्ट जो थे वो एजुकेटेड पीपल्स के द्वारा जो थे वो रीड किए जा रहे थे, ठीक है। तो ये था पूरा इसमें कि कि, किस तरह से जो था आपका एवरीडे लाइफ जो थी वो भी चल रही थी और साथ साथ में रेवोल्यूशन जो था वो भी कैरी ऑन किया जा रहा था। इसके बाद अब देखो हमारे पास आता है कंक्लूजन। तो 1804 में क्या हुआ, नेपोलियन बोनापार्ट जो था उसने अपने आप को राजा घोषित कर दिया, कहाँ का, फ्रांस का। उसने बहुत सारी नेबरिंग यूरोपियन कंट्रीज़ जो थी उनको कंक्वेयर कर लिया, यानी कि जीत लिया। उसने वहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट यूरोपियन कंट्रीज़ के अंदर जो राजाएँ या फिर जो मतलब डायनेस्टी जो रूल कर रही थी वहाँ पे अपने अपने मेंबर फैमिली के मेंबर्स को प्लेस कर दिया गया, यानी कि उनको वहाँ से हटाकर अपने फैमिली मेंबर्स को वहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट यूरोपियन कंट्रीज़ के अंदर क्या कर दिया, प्लेस कर दिया। फिर उसके बाद जो है नेपोलियन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा यूरोप को मॉडर्नाइज करने में, ठीक है। यूरोप को मॉडर्नाइज करने में यूरो किसका, नेपोलियन का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल रहा। उसने क्या किया, बहुत सारे लॉज जो थे वो इंट्रोड्यूस किए जिसमें प्राइवेट प्रॉपर्टी की प्रोटेक्शन की जाने लगी और साथ ही साथ में uniform system of weights and measures provided by the decimal system. Uniform system of weights and measures का मतलब क्या है कि अगर मतलब पैलेस के अंदर यानी कि जहाँ पे राजा रह रहा है वहाँ पे अगर एक किलो का सामान बिक रहा है तो वही एक किलो का सामान बाहर भी बिकेगा। मतलब बाहर ये नहीं है कि अगर राजा जो है वो चीज़ एक रुपये में ले रहा है तो बाहर वो दस रुपये में बिकेगी, ऐसा नहीं था। अगर वो पैलेस के अंदर, महल के अंदर एक रुपये की चीज़ जा रही है तो वही चीज़ जो है वो बाहर लोगों को भी वैसे ही मिलेगी, ठीक है। तो इस तरह के लॉज जो थे उसने इम्प्लीमेंट किए, किसने, नेपोलियन बोनापार्ट ने। इनिशियली यानी कि स्टार्टिंग में नेपोलियन जो था लिबर्टर यानी कि लोग जो थे उसको एक मतलब मसीहा समझ रहे थे जो कि लोगों को क्या करेगा, आज़ादी दिलवाएगा या लोगों के लिए आज़ादी लाएगा, लोग उसको ऐसा समझ रहे थे। लेकिन सून क्या हुआ, नेपोलियनिक आर्मी जो थी, नेपोलियन की जो आर्मी थी ना वो आ, हर जगह देखी गई जो कि फोर्सफुली क्या कर रही थी, इन्वेड कर रही थी डिफरेंट डिफरेंट नेशंस को या स्टेट्स को, यानी कि वो बहुत जुल्म ढा रही थी लोगों के ऊपर। फिर उसके बाद क्या हुआ, फाइनली जो था नेपोलियन को डिफीट कर दिया गया एट वाटरलू इन 1850, यानी कि वाटरलू एक जगह है वहाँ पे क्या हुआ, नेपोलियन को हरा दिया गया 1815 में। और बहुत सारे उसके मेजर जो थे ना, मेजर यानी कि जो उसने रेवोल्यूशनरी आइडियाज़ लाए थे लिबर्टी को लेके और मॉडर्न लॉज को, यानी कि डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स यूरोप के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में जो उसके ने लॉज इम्प्लीमेंट किए थे, जो उसने लॉज लाए थे, उनका इम्पैक्ट जो था काफ़ी समय तक डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स, यूरोप के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में रहा, क्योंकि जो उसके आइडियाज़ थे वो बहुत अच्छे थे, बहुत सही थे, इसलिए लोगों ने उसके जाने के बाद भी वो आइडियाज़ जो थे वो इम्प्लीमेंट करके रखे। देन जो आइडियाज़ थे लिबर्टी और डेमोक्रेटिक राइट के राइट्स के, वो बहुत इंपॉर्टेंट लिगेसी जो थी, फ्रेंच लिगेसी का मतलब हो गया एक ऐसी चीज़ जो कि मतलब जैसे अब नेपोलियन ने जो था ना आइडिया दिया था लिबर्टी और डेमोक्रेटिक राइट्स का, तो ये उसने लिगेसी छोड़ दी अपने पीछे, यानी कि उसका ये चीज़ें जो थी ना वो अब भी याद की जाने लगी। तो ये जो आइडियाज़ थे ना लिबर्टी और डेमोक्रेटिक राइट के, इसके ये एक इंपॉर्टेंट लिगेसी छोड़ रहा है अपना French Revolution के ऊपर। ये आइडियाज़ जो थे ना फ्रांस से लेके यूरोप के यूरोप के और देशों तक भी नाइनटीन सेंचुरी के दौरान तक जो थे वो क्या कर दिए गए, फैल फैला दिए गए और मतलब फैल चुके थे ये फ्रांस से लेके यूरोप के देश तक, ठीक है, ये पूरी तरह से ये फैल चुके थे। और फ्यूडल सिस्टम जो था ना उसको पूरी तरह से अबॉलिश कर दिया था। कॉलोनाइज्ड पीपल जो थे, अब जो कॉलोनीज़ के अंदर पीपल जो थे उनको अपनी फ्रीडम के आइडियाज़ जो थे उनको रिवोक्ड कर दिए गए, यानी कि उनको जो था अपनी फ्रीडम के बारे में पता चलने लगा और वो जो थे ना जिस मतलब बंदिश में वो बंधे हुए थे वहाँ से वो निकल कर सोवरियन नेशन स्टेट्स की डिमांड करने लगे या उसको क्रिएट करने लगे। सोवरियन नेशन स्टेट यानी कि अपने आप को सुप्रीम समझना, ठीक है। तो उनको पहले क्या कर दी गई थी, उनके ऊपर बॉन्डेज यानी कि उनके ऊपर बंदिशें लगाई गई थी, तो इस चीज़ से वो निकलकर अपने देश को एक सोवरियन नेशन स्टेट बनाने में जुट गए। और ये सब चीज़ें जो थी टीपू सुल्तान और राजा राम मोहन राय, ये दो एग्जाम्पल्स हैं इंडिविजुअल्स की जो कि इन आइडियाज़ को रेवोल्यूशनरी फ्रांस के अंदर लाने में कामयाब रहे, ठीक है। ये दो लोग हैं, ये आप बोल सकते हो इन दो लोग जो, ये जो दो लोग थे ना ये भी बहुत ज़्यादा प्रेरित हुए रेवोल्यूशन फ्रांस के रेवोल्यूशन से, ठीक है। तो आ, मतलब इन आइडियाज़ को लाने में। तो ये आपका चैप्टर था, पूरी तरीके से ये ख़त्म हो चुका है। I hope आपको ये समझ में आया होगा। अब इसके पास बाद जो है ये कुछ एक्टिविटीज़ हैं, ये आप खुद करेंगे, इनको पढ़ेंगे। क्वेश्चन जो है वो मैं आपको करवा दूँगी। तो अगर आपको कुछ नहीं समझ आया है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और साथ ही साथ में अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप इसको लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आज के लिए हम इतना ही रखते हैं। क्वेश्चन आंसर इसका हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। अगर आपको कुछ भी पूछना है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे पूछ सकते हो। Thank you and have a good day.